दो दिन बाद मम्मी पापा और बहन भी पॉजिटिव। पापा की तबीयत में सुधार नहीं हो रहा था तो देखा कि उनकी रिपोर्ट्स में 60% लंग डैमेज है। एक रात उनका ऑक्सीजन लेवल मुसलसल गिरता जा रहा था। पापा को टोसिलिजुमाब का इंजेक्शन लगना था। हमने तो आज तक सिर्फ यही सुना था कि डॉक्टर वेंटिलेटर के नाम पे पैसे बनाते हैं। न जाने कितने फ़ोन कहाँ कहाँ गए और उसी दुकान से उस ईमान बेच चुके इंसान ने हमें वो इंजेक्शन ला के दिया। मेरी दादी जो हर छोटी छोटी बात पे रो देती हैं, सिर्फ कहा, गालिब ने कहा है मौत का एक दिन मुअय्यन है, नींद क्यों रात भर नहीं आती। बेटू, ये शेर कोरोना टेंशन पे कितना सही बैठता है ना। दादाजी हमें अक्सर ऐसे शेर सुनाते आए हैं। हम सब इस वक्त एक ऐसे मंजर में हैं जो हमने अपनी जिंदगियों में पहले कभी नहीं देखा। ऐसी एक कोरोना की दास्तान हमारी फैमिली की है। मेरा नाम Nausheen Khan है। मैं एक Storyteller हूँ और एक कंसल्टिंग एनालिस्ट की तरह एक MNC में काम करती हूँ और आप सबके बीच अपनी कोरोना की दास्तां बयां करने के लिए इस वक्त यहाँ मौजूद हूँ। दरअसल सबसे पहले मुझे और दादा दादी को कोरोना डिटेक्ट हुआ था। दादा दादी को बहुत ज़्यादा सिम्टम्स नहीं थे, लेकिन एज के कारण एहतियातन उन्हें हॉस्पिटल में एडमिट किया गया। दादी जिस वक्त कमज़ोर घर से निकल रही थी, एक पल को ख्याल आया कि ये वापस आ भी पाएंगी या नहीं। दो दिन बाद मम्मी पापा और बहन भी पॉजिटिव, माइल्ड सिम्टम्स के साथ। एक चाचा की फैमिली और एक मामा की फैमिली भी पॉजिटिव। अलग-अलग लोग अलग-अलग अस्पतालों में एडमिट थे। पापा के माइल्ड सिम्टम्स कब नया रूप लेने लगे पता ही नहीं चला। एक रात उनका ऑक्सीजन लेवल मुसलसल गिरता जा रहा था और वो गिरते हुए ऑक्सीजन लेवल से हमारी धड़कनें बढ़ती जा रही थी। किसी तरह पूरी रात काटी और अगले रोज़ आनन फानन में उन्हें हॉस्पिटल भेजा। उनके माँ-बाप उन्हें देख परेशान ना हो, इसलिए उन्होंने उनसे दूर बेड लिया। इस सब में अच्छी बात यह हुई कि दादी घर आ गई। दादी को कोमॉर्बिडिटीज थी, बाकी किसी को भी नहीं थी, तो एक उम्मीद आ गई कि दादी को सबसे पहले सिम्टम्स हुए थे, दादी ठीक होके आ गई हैं तो बाकी लोग भी आ जाएंगे। पर ये जालिम कोरोना शरीर के साथ साथ जज्बातों से भी कितना खेलता है ना। पापा की तबीयत में सुधार नहीं हो रहा था। पापा को टोसिलिजुमाब का इंजेक्शन लगना था। हमें पता चला था कि यहाँ एक केमिस्ट के पास अवेलेबल है, बट उसने इनकार कर दिया था। न जाने कितने फ़ोन कहाँ कहाँ गए और उसी दुकान से उस ईमान बेच चुके इंसान ने हमें वो इंजेक्शन ला के दिया। दादाजी की भी तबीयत ठीक नहीं थी अभी तक। पापा की तबीयत में टोसिलिजुमाब से भी सुधार न होने की वजह से उन्हें एक बड़े हॉस्पिटल शिफ्ट किया जा रहा था।
अपने पापा को एम्बुलेंस में जाता देखने की तकलीफ़ बहुत ज़्यादा थी। एक डर बैठा हुआ था कि वही जो दादी के लिए था कि मैं इन्हें वापस देख पाऊँगी या नहीं। मैं वो जज्बात अल्फाजों में बयान नहीं कर सकती जो उस वक्त थे। वही ख्याल वापस आया कि इन्हें देख पाऊँगी या नहीं वापस से। अपने माँ बाप को एम्बुलेंस में जाता देखना एक बहुत बड़ी तकलीफदेह चीज़ है। अगले रोज़ पापा की रिपोर्ट डॉक्टर को भेजनी थी। उसमें 60 परसेंट लंग इन्फेक्शन देख के मेरे हाथ काँप गए। मेरे हाथों ने कांपना बंद ही किया था कि मेरे दादाजी के डॉक्टर का फ़ोन आया और उन्होंने कहा कि दादाजी को वेंटिलेटर पे मूव किया जाना है। वेंटिलेटर, ये अल्फाज ही रूह कांप देता है। अपने कुछ करीबी, यानी कि मेरे चाचा जो यहाँ रहते हैं और नेगेटिव थे, एक और चाचा जो फॉरेन में रहते हैं और हर तरीके से जो हमारी मदद करने की कोशिश कर रहे थे, और एक और अंकल जो पापा के ऑफिस में काम करते हैं, और ये सब लोग पापा की कमी पूरी करने की कोशिशें में लगे हुए थे, उनसे मशवरा किया और वेंटिलेटर के लिए रजामंदी दी। तभी एक दूसरे डॉक्टर का फ़ोन आया और उन्होंने कहा कि इनके वेंटिलेटर का डिसीजन मुझे लेना है और मुझे लगता है कि अगर इनको दो घंटे प्रोनिंग करवाई गई, जो कि एक नेचुरल वेंटिलेटर होता है जिसमें शरीर को उल्टा लिटा दिया जाता है, और अगर ये दो घंटे इसमें सस्टेन कर गए तो हम ये डिसीजन अभी के लिए रोक सकते हैं। एक उम्मीद सी जग गई सबके अंदर। दादाजी ने भी बहुत हिम्मत दिखाई। दादाजी ने जिस हिम्मत से वो दो घंटे काटे, उसने एक अच्छा रिजल्ट दिया और वाकई वेंटिलेटर का डिसीजन रुक गया। हमने तो आज तक सिर्फ यही सुना था कि डॉक्टर वेंटिलेटर के नाम पे पैसे बनाते हैं, और आज इस अल्लाह के बंदे ने दादाजी का वेंटिलेटर रोक दिया था। रह रह के हम लोगों को यही ख्याल आता था कि जब हमारे अपने वहाँ नहीं जा सकते हैं तब ये सारे हेल्थ वर्कर्स हमारे अपनों को बचाने की हर मुमकिन कोशिशों में लगे हुए हैं। हम कुछ ज़्यादा ही तोहमतें लगा देते हैं इन सारे हेल्थ वर्कर्स पे। शायद हमें इस पे सोचने की ज़रूरत है। दादाजी, पापा और मेरे एक चाचा तीनों एनआईवी पे थे। एनआईवी एक छोटा वेंटिलेटर होता है जिसमें बहुत प्रेशर से ऑक्सीजन आती है और मरीज़ बहुत तकलीफ़ में रहता है लेकिन होश में। अलग-अलग जगहों पे दो बेटे और बाप अपनी अपनी सांसों की जंग लड़ रहे थे। पापा की हेल्थ में सुधार नहीं हो रहा था और अब उन्हें प्लाज्मा चढ़ाने की ज़रूरत थी। कितने ही फरिश्ते कहाँ कहाँ से जद्दोजहद में लग गए कि किसी तरह मेरे पापा को प्लाज्मा मिल जाए, और वाकई दो दो फरिश्तों का प्लाज्मा पापा को मिल गया।
मम्मी की भी तबीयत में सुधार नहीं था, अचानक से बिगड़ने लगी थी, अभी तक माइल्ड सिम्टम्स ही थे। उन्हें हॉस्पिटलाइजेशन एडवाइस था, लेकिन हॉस्पिटल्स में बेड नहीं थे। दादाजी के डॉक्टर का दोबारा फ़ोन आया और उन्होंने कहा कि अब वेंटिलेटर के सिवा और कोई चारा नहीं है। दादाजी को शायद अंदेशा हो गया था। उन्होंने नर्स से वीडियो कॉल की रिक्वेस्ट की थी। वीडियो कॉल में वो जिस जज्बे से हेलो अस्सलाम वालेकुम बोल रहे थे, <laughs> अपनी तकलीफ़ को छुपाने की हर मुमकिन कोशिश कर रहे थे, वो बयान नहीं किया जा सकता। उनका हेलो अलविदा था, ये बात सब समझ रहे थे। ऐसा लग रहा था उस पल को बस किसी तरह वहीं रोक दें, पर वो पल नहीं रुक सका। अगले दिन दादाजी हमें छोड़ के जा चुके थे। बाकी लोगों की सुधरने की खबरें आने लगी थी, लेकिन दादाजी हमें छोड़ के जा चुके थे। पापा का 90% लंग इन्फेक्शन हो चुका था, लेकिन डॉक्टर ने खबर दी थी कि उनके लंग इन्फेक्शन में सुधार है। शायद दादाजी उनकी बलाएं ले गए थे। दादाजी का जनाजा घर ना आ सका। मेरे चाचा और कुछ करीबी लोगों ने उन्हें सुपुर्द खाक किया। हमें मना किया गया था कि पापा, जो चाचा एडमिट हैं, और दादी, इन तीनों से ये बात छुपाई जाए। उन्हें सदमे से हार्ट अटैक तक का डर था। तो सब लोग छुप छुप के रोए और लाखें लाखों दुआएं मांगी। दादाजी वाकई सबकी बलाएं ले गए थे शायद। धीरे धीरे सब घर आने लगे। पहले चाचा आए, उन्हें ये खबर दी गई। बहुत हिम्मत से उन्होंने इस खबर को अपने अंदर लिया। फिर दादी को ये खबर दी गई। मेरी दादी जो हर छोटी छोटी बात पे रो देती हैं, सिर्फ कहा इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, to him we belong and to him shall we return. और बहुत हिम्मत दिखाई। उन्हें सिर्फ अपने बच्चों की फ़िक्र थी। वो कहते हैं ना कि माँ एक शेरनी होती है, आज दिख गया था असली में। कुछ दिन बाद पापा तक घर आ गए, 90% लंग इन्फेक्शन के बाद। पेपर में भी जिन कोरोना वॉरियर्स की खबरें सुनी थी वो 75% की थी, 90% की ये पहली खबर होगी शायद। पापा खूब रोए, कहा मेरी मौत ले गए। दादी को पकड़ के खूब रोए, लेकिन बहुत हिम्मत से काम लिया। सबने इस खबर को बहुत हिम्मत से सुना और किसी की तबीयत अल्हम्दुलिल्लाह ख़राब नहीं हुई।
इस वक्त हम सब एक जंग में हैं, अपने अपने हिस्से का दुख हम सब झेल रहे हैं। बस हमें हिम्मत और उम्मीद नहीं हारनी है। मेरे दादाजी हर मुमकिन कोशिश करते थे कोरोना से बचने की, वो घर का गेट तक नहीं छूते थे। आज जब मैं लोगों को देखती हूँ मास्क नहीं पहनते हैं, अपने बच्चों को खेलने बाहर भेज देते हैं, तो मेरा खून खौल उठता है। ये लोग अपनी जान के दुश्मन तो बने ही हुए हैं, हम जैसे लोगों को भी बेमतलब में परेशान कर रहे हैं, अपनी जान खोने के रिस्क में डाल रहे हैं। हमारे यहाँ कहा जाता है कि वबा में मरने वालों को शहीदों का दर्जा है। कोरोना भी एक वबा है और शहीदों के जनाजे घर नहीं आते। बाकी सब लोग अपनी अपनी जंग लड़ के घर वापस आ रहे हैं। जो जा चुके हैं वो शहीद हैं। मैं ये तो नहीं कहूँगी कि सब पॉजिटिव है पॉजिटिव है, बट एक बात ज़रूर है, सब कुछ नेगेटिव है, पर अगर हम इसमें थोड़ी सी पॉजिटिविटी पॉजिटिविटी ले आएँ तो शायद ये सैलाब हमारे लिए थोड़ा सा थम सकता है। दादाजी ने एक और शेर सुनाया था, उससे अपनी बात ख़त्म करूँगी, फैज़ अहमद फैज़ का। दिल ना उम्मीद तो नहीं, नादान ही तो है, लंबी है गम की शाम, मगर शाम ही तो है। मुझे यकीन है कि ये शाम ज़रूर ढलेगी और इस स्याह शाम के बाद एक नई सुबह ज़रूर आएगी। Thank you.
आपको पता है josh Talks के हर स्पीकर में मैंने कुछ कॉमन क्वालिटीज़ नोटिस करी हैं। पहला, ये हिम्मत से और अपने डर से लड़के एक नया कदम लेते हैं, कुछ नया सीखने की कोशिश करते हैं। दूसरा, ये हर एक चीज़ में अपनी जी जान लगा देते हैं और तब तक प्रैक्टिस करते हैं और डटे रहते हैं जब तक अपना गोल ना हासिल कर लें। और आपको पता है ये दोनों चीज़ें आप भी घर बैठे कर सकते हैं। आप अपने इंग्लिश या वीक कम्युनिकेशन स्किल्स का डर भगाने के लिए एक स्टेप ले सकते हैं, Josh Skills ऐप डाउनलोड करके और राइट कोर्सेज परचेज करके। और इसमें हमारे प्रैक्टिस सेशंस के थ्रू आप अपने कॉन्टिन्यूस इम्प्रूवमेंट में लगे रह सकते हैं, पॉइंट्स जीत सकते हैं और लीडर बोर्ड में टॉप करके अपनी इंग्लिश को एकदम टॉप क्लास बना सकते हैं। तो बस इंतज़ार किसका है? इस टॉक से मिली motivation को वेस्ट ना जाने दें। जल्दी से अपने इंग्लिश का डर भगाने के लिए एक स्टेप लें और अपने सारे सपनों को अचीव करें।